Stock BEES में आपका स्वागत है। तो फ्यूचर और ऑप्शंस की सीरीज़ आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं। एक चीज़ आपको मैं स्टार्टिंग में ही आपको क्लियर कर देता हूँ कि ये एजुकेशन प्लस ट्रेडिंग के लिए बन रही है, सिर्फ ट्रेडिंग के लिए नहीं बना रहा हूँ मैं इसको, क्योंकि जो ट्रेडिंग के लिए आपने बहुत सारी जो सीरीज़ देखी होगी फ्यूचर ऑप्शन की, उसमें बहुत सारी चीज़ें मिसिंग होती है। तो इसमें जितने छोटे से बड़े से जितने कॉन्सेप्ट होंगे सारे मैं इसमें कवर करने वाला हूँ। आपको इस सीरीज़ देखने के बाद इतना तो मैं आपसे कह सकता हूँ कि आपको उतनी नॉलेज ज़रूर होगी जितनी एक फाइनेंस के स्टूडेंट को होती है। तो ये सीरीज़ थोड़ी सी लंबी हो सकती है और वीडियो का साइज़ मैंने छोटा रखने की कोशिश की है तो और थोड़ी सी ज़्यादा लंबी हो सकती है, बट हाँ आपको कॉन्सेप्ट इसमें पूरे क्लियर होंगे आपके। तो चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। तो सबसे पहले देख लेते हैं Futures होते क्या हैं। तो जो Futures हो गए वो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है फाइनेंशियल डेरिवेटिव्स का। तो फिर डेरिवेटिव्स क्या हो गए? डेरिवेटिव्स वो सिक्योरिटीज़ होते हैं जो हम किसी एसेट से डिराइव करते हैं। किसी एसेट से जब अगर डिराइव किया तो उसके प्राइसेस वगैरह उस पर ही डिपेंड करते हैं, उसके एसेट्स पे। तो वो एसेट्स कुछ भी हो सकते हैं, स्टॉक, बॉन्ड, कमोडिटी, करेंसी, वो कुछ भी हो सकते हैं। ऐसा नहीं होता कि सिर्फ वो स्टॉक ही होते हैं, वो कुछ भी हो सकते हैं। मगर आपको ये समझने के लिए कि Futures क्या होते हैं, आपको पहले forward कॉन्ट्रैक्ट समझना पड़ेगा, क्योंकि क्योंकि ये forward कॉन्ट्रैक्ट का ही एक एक्सटेंशन है। तो पहले हम forward कॉन्ट्रैक्ट समझते हैं, जो काफ़ी लोग इसको छोड़ देते हैं, जो भी आपने देखी होगी F&O series में। तो चलिए देखते हैं forward कॉन्ट्रैक्ट ये क्या होता है। तो जैसा कि नाम से पता चल रहा है forward कॉन्ट्रैक्ट मतलब हम किसी आगे डेट के लिए हम कोई कॉन्ट्रैक्ट हम बनाने वाले। तो इस कॉन्ट्रैक्ट में होगा कि एक बायर होगा, एक सेलर होगा, दोनों एक एग्रीमेंट बनाएंगे कि हम किसी स्पेसिफिक डेट और स्पेसिफिक प्राइस के लिए हम एक एग्रीमेंट में एंटर होंगे। हम इसको एग्जांपल के साथ समझते हैं तो ज़्यादा आपको क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे इसकी ये डेफिनेशन लिखी हुई है, तो एग्जाम्पल के साथ हम समझते हैं तो ज़्यादा यहाँ पे हमको क्लियरिटी मिलेगी। तो जैसे कि एक हमने एग्जाम्पल लिया है, यहाँ पे दो पार्टीज हैं, C S K jewellers and K K R gold dealers. I P L का सीजन चल रहा है तो C S K K K R का एग्जाम्पल लिया है, तो इससे बढ़िया क्या हो सकता है I P L के टाइम में। तो ये दोनों करती क्या है, सी एस के ज्वेलर्स का काम है जो ऑर्नामेंट और जो ज्वेलरीज होती है वो बनाने का काम है, और के के आर गोल्ड डीलर्स का क्या काम है, ये होलसेल में गोल्ड्स को बेचती है। तो इसको तो गोल्ड की ज़रूरत पड़ेगी ना ज्वेलरीज वगैरह बनाने के लिए, तो ये क्या करेगी, इससे खरीदेगी ये। तो मगर ये क्या करते हैं, एक forward कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करते हैं। तो वो कौन से के लिए forward कॉन्ट्रैक्ट होगा, तीन महीने आगे के लिए। तो अगर हम आज की डेट लेके चले फर्स्ट दिसंबर 2019, और अगर हम गोल्ड की प्राइस की बात करें तो वो है 5000 पर ग्राम, ये हमने मान के चल रहे इतनी है। तो इनने जो कॉन्ट्रैक्ट बनाया है वो 15 केजी गोल्ड के लिए बनाया है। तो वो भी जब ये और कंप्लीट कब हो गया कॉन्ट्रैक्ट, तीन महीने बाद का होगा, तो वो निकल के आती है फर्स्ट मार्च 2020। तो ये डेट होगी। तो यहाँ पे जो ये कॉन्ट्रैक्ट है ये पूरा होगा, और जो सी एस के ज्वेलर्स है ये के के आर गोल्ड डीलर से ये खरीद लेगी इसी प्राइस पे। उस टाइम जो मर्जी प्राइस चल रहा है मार्केट में उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कम होगा ज़्यादा होगा हम वो आगे देखेंगे, बट जो ये डेट है इस पर ही ये कॉन्ट्रैक्ट पूरा होगा। तो जो कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू निकल के आती है वो कितनी होगी, वो निकल के आएगी 7.5 करोड़ की। तो यहाँ पे तीन सिनेरियो हो सकते हैं, या फिर गोल्ड ऊपर जाएगा, या फिर गोल्ड नीचे जाएगा, या फिर गोल्ड वहीं पे रुक जाएगा। अगर वहीं पे रुकता है तो ये वैल्यू तो कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू तो इतनी रहेगी, ना कोई नुकसान होगा ना कोई फ़ायदा होगा किसी भी पार्टीज़ का। मगर हम सिनेरियोज बाकी दो सिनेरियोज लेके चलेंगे। अगर गोल्ड की प्राइस ऊपर जाती है नीचे जाती है, तो पहला हम सिनेरियो अगर लेते हैं जहाँ गोल्ड की प्राइस ऊपर जाती है तो उस सिनेरियो में क्या होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर प्राइस चल जाती है फिफ्टी फाइव हंड्रेड पर ग्राम, तो यहाँ कॉन्ट्रैक्ट का जो साइज़ है आपको वो बढ़ जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट का साइज़ हो जाएगा एट पॉइंट टू फाइव करोड़। तो जो सी एस के ज्वेलर्स है वो तो फाइव थाउजेंड पर ग्राम के हिसाब से ही खरीदेगी, वो सेवन पॉइंट फाइव करोड़ में ही खरीदेगी, बट उसकी वैल्यू क्या हो चुकी है अब एट पॉइंट टू फाइव करोड़ जो मार्केट में। तो इसका सीधा सीधा खरीदते ही सेवेंटी फाइव लैक्स का यहाँ पे आपको प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। वहीं पे के के आर गोल्ड्स को बेचना पड़ेगा उसको फाइव थाउजेंड पर ग्राम पे, तो यहाँ पे इसका नुकसान होगा। अगर इसके पास ऑलरेडी गोल्ड खरीदा हुआ है नीचे दाम में तो इसका एक सिर्फ अपॉर्चुनिटी कॉस्ट लगेगा, वैसे कोई कॉस्ट नहीं लगेगा, बट इसके पास नहीं है गोल्ड नहीं है तो इसको ओपन मार्केट से ख़रीदना पड़ेगा महंगे में, एट पॉइंट टू फाइव करोड़ में ख़रीदना पड़ेगा और बेचना पड़ेगा उसको सेवन पॉइंट फाइव करोड़ में। तो यहाँ पे तो सीधा सीधा इसका पिचहत्तर लाख का यहाँ पे नुकसान हो गया है। तो यहाँ पे तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि इसको कॉन्ट्रैक्ट पूरा करना ही करना है, यहाँ पे तो ऐसा कुछ है नहीं, तो ये तो डिफ़ॉल्ट भी कर सकता है। तो यहाँ पे रिस्क होता है कि के के आर गोल्ड मना कर दे इसको, हालांकि आप कोर्ट में जाके केस लड़ोगे वो सब आगे की बात है, उसमें काफ़ी टाइम लगता है। तो अब दूसरा सिनेरियो लेते हैं, अब सोच लेते हैं कि यहाँ से इसका प्राइस गिर जाता है तो उस सिनेरियो में क्या होगा, तो वो भी सिनेरियो देख लेते हैं। यहाँ से घट के हो गया फोर्टी फाइव हंड्रेड हो गया, तो यहाँ पे जो के के आर गोल्ड डीलर थे यहाँ पे इसका बड़ा फ़ायदा हो जाएगा। फ़ायदा कैसे होगा, ये तो अब क्या बोलते हैं जो है बेचेगी फाइव थाउजेंड में ही, बट मार्केट में तो उसका प्राइस फोर्टी फाइव हंड्रेड हो चुका है। जो सी एस के ज्वेलर्स है वो मार्केट में सस्ता होते हुए भी इसको महंगे में ख़रीदना पड़ेगा, तो पिचहत्तर लाख का इसका यहाँ पे नुकसान हो जाएगा। तो भाई ये भी क्यों नुकसान सही, जब मार्केट में सस्ता मिल रहा है तो ये भी तो बोल दे बोल सकती है ना कि जाओ मुझे नहीं लेना है, नहीं खरीदना है मेरे को। तो यहाँ पे ये डिफ़ॉल्ट का रिस्क होता है। फिर ये के के आर यहाँ पे के के आर गोल्ड डीलर्स के लिए यहाँ पे मुश्किल मुश्किल पड़ सकती है, तो ये भी मगर केस वगैरह कर सकती है, जैसे बोला उसमें टाइम लगता है। तो ये तो ये बहुत बड़ा नुकसान है Forward कॉन्ट्रैक्ट का कि हमेशा डिफ़ॉल्ट जो रिस्क होता है वो हमेशा बना रहता है जब तक कॉन्ट्रैक्ट पूरा ना हो जाए। तो देख लेते हैं क्या क्या इसके नुकसान हो सकते हैं। जैसा तो पहले आपको बता दिया मैंने डिफ़ॉल्ट रिस्क, आपने वो देख लिया कि जिसका नुकसान होगा वो पीछे ज़रूर हट सकता है। वो इस सिनेरियो में बहुत सारे सिनेरियो ऐसे हुए भी हैं।
दूसरा क्या हो सकता है कि इसको कैंसिल करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। समझ लीजिए जैसे मुझे एक महीने बाद नहीं माने उस कॉन्ट्रैक्ट में रहने का, तो जब तक अगला बंदा नहीं मानेगा तो फिर मैं हट नहीं सकता हूँ पीछे, मेरे पास वो ऑप्शन नहीं रहेगा। तो यहाँ पर थोड़ी सी मुश्किल होती है इसको कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करने में। हम एक दिन में या दो दिन में नहीं कर सकते, तीन महीने वेट करना ही पड़ेगा, या फिर अगला बंदा अगर मान जाता है तो ठीक है। यहाँ पे तीसरी प्रॉब्लम निकल के आती है, जब तक सेटलमेंट का डेट नहीं आता तब तक कोई कैश फ्लो का कोई ट्रांजैक्शन नहीं होता है। तो यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत होती है, हमारा फ़ायदा मार्केट में हो भी रहा होता है तो हम उसका फ़ायदा उठा नहीं सकते। समझ लीजिए जैसे गोल्ड वाले केस में ले लीजिए, अगर फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड तीन महीने बाद गया, अगर वो बीच ही में चल जाता सिक्सटी फाइव हंड्रेड, तो हम उसको उसका फ़ायदा तो नहीं उठा सकते ना, बीच में कोई कैश फ्लो का कोई कुछ हो ही नहीं रहा है। तो यहाँ पे एक थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है उसकी भी। और चौथी दिक्कत जो आती है वो है there may be difficult to find a counter party. इसका मतलब जो कॉन्ट्रैक्ट हम एंटर करना चाहते हैं, ज़रूरी थोड़ा ना है कि उसके अगेंस्ट भी कोई दूसरा खड़ा हो सेलर वो कॉन्ट्रैक्ट में कॉन्ट्रैक्ट लेने के लिए, या फिर आप सेलर हो तो कोई बायर आपको मिल जाए, तो यहाँ पे दिक्कत हो सकती है। तो इन सारी दिक्कतों को देख के ही Futures कॉन्ट्रैक्ट बनाए गए हैं, इन्हीं सबको दूर करने के लिए, यही सारी जो खामियां जो forward कॉन्ट्रैक्ट में है। तो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कुछ नहीं है, इसी का एक्सटेंशन, इसी को इम्प्रूव किया गया है। तो वो क्या होता है वो भी हम देख लेते हैं। तो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट जैसे आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, यहाँ पे एक पर्सन है और ये आपको बीच में दिख रहा है स्टॉक एक्सचेंज। तो ये क्या करेगा, सीधा ये स्टॉक एक्सचेंज में जाके ख़रीदेगा कुछ भी, इसको Futures खरीदने हैं। यहाँ पे ये डायरेक्ट इससे बात नहीं कर रहा है, ये सिर्फ इससे बात कर रहा है। तो जो पैसा इसको देना है, मिलना है, सब वो इसी के थ्रू होगा, इन्हीं दोनों के बीच में चल रहेगा। इसको कोई मतलब नहीं ये आदमी कौन है, इसका नाम क्या है, क्या है। जैसे ये समझ लीजिए जो पिछला एग्जाम्पल ये थे, ये सी एस के अगर है तो इसको कोई मतलब नहीं है के के आर कौन है, क्या नहीं, क्या करता है, क्या नहीं करता है, ये भी गोल्ड में काम कर रहा है नहीं कर रहा है, इसको कोई मतलब नहीं है। और जो ये जो फ्यूचर सेल कर रहा है ये भी डायरेक्ट स्टॉक एक्सचेंज को ही यहाँ पे सीधा अप्रोच करेगा, इसको भी कोई मतलब नहीं बायर कौन है, क्या करता है वो, क्या नहीं करता है, कोई मतलब नहीं इसको, सब रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टॉक एक्सचेंज की आती है। तो बट यहाँ पे भी तो दिक्कत आ सकती है ना डिफ़ॉल्ट रिस्क की। अगर यहाँ पे डिफ़ॉल्ट करते हैं तो समझ लीजिए इसने भी डिफ़ॉल्ट कर दिया और इसने भी डिफ़ॉल्ट कर दिया, इसका तो डबल नुकसान हो गया। तो इसी नुकसान से बचने के लिए ये मार्जिन कलेक्ट करता है जो बीच में स्टॉक एक्सचेंज हो गया। समझ लीजिए जो 7.5 करोड़ का जो डील था, तो क्या करेगा, इससे 1 करोड़ ले लेगा और इससे भी 1 करोड़ ले लेगा, तो दोनों से कुछ कुछ जो मार्जिन है वो कलेक्ट कर लेगा, जिससे डिफ़ॉल्ट रिस्क ना हो। और जैसे उसमें होता है कि 3 महीने बाद ही आप क्या बोलते हैं अपना जो सेटलमेंट करोगे, उसमें इसमें ऐसा नहीं होता। अब ये स्टॉक एक्सचेंज में ये तो ट्रेड करते हैं, तो रोज़ ट्रेड होते हैं, आप जिस दिन चाहे उस दिन अपना कॉन्ट्रैक्ट वहाँ पे काट लीजिए और अपना जो प्रॉफिट है वो एंजॉय कीजिए। तो ये सबसे बड़ा फ़ायदा होता है Futures कॉन्ट्रैक्ट का, क्योंकि ये ट्रेड होता है, इसमें लिक्विडिटी आपको मिल जाती है। Forward कॉन्ट्रैक्ट में लिक्विडिटी नहीं होती, सबसे बड़ा उसका ड्रॉबैक है।
तो चलिए इसके फीचर्स देख लेते हैं, बाकी सारे क्या-क्या फीचर्स हैं। इस, इस वाले हम वीडियो में बस बात करने वाले हैं कि Forward कॉन्ट्रैक्ट और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट क्या होते हैं, बाकी जो इसके एम टू एम जो इसका डेली सेटलमेंट होता है वो कैसे होता है, एक्सपायरी में कैसे सेटलमेंट होगा, Futures को खरीदना कैसे है इसको, वो सब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करने वाले हैं। उसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो आएगी, तो आप वेट कीजिए। इसमें बस हम Forward फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट क्या होते हैं वो ही बस समझना है। तो चलिए फीचर्स देख लेते हैं इसके क्या-क्या है इसकी। तो पहला फीचर तो जैसे मैंने बताया कि ये Futures कॉन्ट्रैक्ट ट्रेड होते हैं स्टॉक मार्केट में और ये ट्रेड नहीं होते Forward कॉन्ट्रैक्ट। तो यहाँ पे बहुत फ़ायदा होता है जो ये फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट खरीदने का। तो इसका दूसरा फीचर अगर हम बात करें तो जैसे आपको देखने को मिल रहा है futures price is generally mimics the underlying price in the spot market. कहने का मतलब जो स्पॉट मार्केट में प्राइस चल रही होगी Futures के प्राइस भी उसी हिसाब से रिएक्ट करेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे स्टॉक मार्केट पे हम जैसे ज़्यादा स्टॉक पे ही करते हैं, स्टॉक का एग्जाम्पल लेते हैं, तो एच डी एफ सी समझ लीजिए, अगर पंद्रह सौ पे अगर चल रहा है अभी और आज के दिन वो सोलह सौ पे जाता है तो जो उसके Futures है वो भी उसी हिसाब से रिएक्ट करेंगे, वो भी ऊपर जाएंगे। ऐसा नहीं है कि वो नीचे की तरफ जाने लगेंगे। तो जो स्पॉट में मूवमेंट होती है वही Futures में भी वैसे ही सेम मूवमेंट आपको देखने को मिलेगी। तो अगले फीचर की तरफ बढ़े तो इसमें है कि lot size, minimum quantity specify in the future contract. तो कहने का मतलब ये कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो तो इसमें यहाँ पे Forward कॉन्ट्रैक्ट में थोड़ा सा यहाँ पे फ़ायदा मिलता है, जो Futures में थोड़ा सा आपको ये आपको नुकसान कह सकते हो इसमें कि जैसे आपको लॉट में आपको ट्रेड करना पड़ता है। समझ लीजिए जैसे एच डी एफ सी का जो लॉट है वो तीन सौ का लॉट है वो, तो आपको इससे अगर नीचे आप नहीं ट्रेड कर सकते, एटलीस्ट आपको तीन सौ का तो लेना ही पड़ेगा। Forward में क्या होता है, आपकी मर्ज़ी होती है, आप एक, एक पे करिए चाहे दस पे कीजिए या बारह पे कीजिए, कोई मतलब नहीं है उससे। बट यहाँ पे ये कि स्टैंडर्डाइज कर दिया है इसको, जो भी चीज़ स्टैंडर्डाइज करते हैं उसका फ़ायदे बहुत ज़्यादा होते हैं, आपको उसी हिसाब से सेलर बायर आपको मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आपको एक लॉट साइज़ में करना पड़ता है, कितने भी आप अपनी मर्ज़ी से नहीं कर सकते। स्पॉट में होता है कि एक शेयर खरीदिए, दस शेयर खरीदिए, आपकी मर्ज़ी है, बट यहाँ पे आपको लॉट में लेना पड़ता है। तो तीन सौ का लॉट हो गया, आपको दो लॉट चाहिए तो उसमें फिर छः सौ आ जाएंगे, तो लॉट के हिसाब से आपको काम करना पड़ेगा। तो अगले फीचर की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला फीचर है इसका Futures कॉन्ट्रैक्ट के। फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है time bound and contracts are available over the different time frames. तो सीधी बात है, ये भी Forward कॉन्ट्रैक्ट का एक्सटेंशन ही है, इंप्रूवमेंट ही है। तो ये भी एक टाइम बाउंड ही होगा, इसका भी एक पीरियड होगा, स्पेसिफिक पीरियड होगा। एक महीने हो सकता है, दो महीने हो सकता है, तीन महीने हो सकता है। जैसे स्टॉक मार्केट में देखा होगा एक साथ तीन महीने के Futures कॉन्ट्रैक्ट चलते हैं तो वो एक एक महीने के होते हैं, तो टाइम बाउंड होते हैं। ऐसा नहीं है कि ये अनलिमिटेड होगा, जैसे नॉर्मल स्टॉक्स होते हैं वैसे नहीं होते, ये एक टाइम के साथ आते हैं और डिफरेंट डिफरेंट टाइम फ्रेम इसमें होते हैं, एक महीने, दो महीने, तीन महीने, जैसे मैंने आपको बताया। तो अब अगला फीचर्स देखते हैं। तो अगला फीचर है इसमें, जैसे मैंने आपको बताया कि मार्जिन देना पड़ता है। To enter into future agreement one has to deposit a margin amount. तो मार्जिन अमाउंट इसलिए होता है कि जो डिफ़ॉल्ट रिस्क होता है उसको कम करने के लिए, वरना स्टॉक मार्केट तो एक ही दिन में बैठ जाएगा, सारे डिफ़ॉल्ट करके बैठ जाएंगे।
थोड़े और के जो फीचर्स हैं वो भी हम देख लेते हैं। जो Futures के कॉन्ट्रैक्ट होते हैं उनकी एक एक्सपायरी डेट होती है और एक्सपायरी डेट के बाद वो ट्रेड नहीं करते। जैसे समझ लीजिए जनवरी का है वो लास्ट थर्सडे को एक्सपायर करेगा ही करेगा, तो उसके बाद वो ट्रेड नहीं करेगा। उसके बाद जो एक नया फ्यूचर का कॉन्ट्रैक्ट है वो स्टार्ट हो जाएगा, फरवरी का स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको ये बात ध्यान रखनी होती है कि जो एक्सपायरी होती है उससे पहले आपको सेटलमेंट कर लेनी होती है अपनी। तो इसका जो नेक्स्ट फीचर है, most of the futures contract are cash settled. कहने का मतलब ऐसा नहीं है कि इसमें सिर्फ कैश सेटल का ही ऑप्शन होता है, चाहे तो डिलीवरी भी ले सकते हैं एक्सपायरी में, बट ज़्यादातर ये कैश सेटल ही हो जाते हैं, क्योंकि इसमें ऑप्शन मिलता है कि आप बीच में ही अपना जो पोजीशन है स्क्वायर ऑफ कर सकते हैं, एक्सपायरी तक वेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है इसमें। और जो नेक्स्ट और लास्ट इसका जो फीचर है वो है तो futures market is regulated by SEBI in India. तो ये सबसे बेस्ट चीज़ है कि इसका एक रेगुलेटर है, ऐसा नहीं है कि आप जो मर्जी चाहे वो कीजिए, चाहे किसी किसी के साथ आप ऐसी धोखाधड़ी नहीं कर सकते, या फिर जो ये एक्सचेंज है वो आपके साथ कोई धोखाधड़ी ना कर दे, या आपसे कुछ ज़्यादा पैसे लेना, या फिर आपको जो आपको प्रॉफिट हुआ आपको प्रॉफिट ना देना। तो ये सेबी के द्वारा इसको रेगुलेट किया जाता है, जो सबसे बेस्ट चीज़ होती है, जो Forward कॉन्ट्रैक्ट में इसकी गारंटी नहीं मिल पाती है, उसके जो प्रोसीजर बहुत लंबा पड़ जाता है अगर आप किसी ने आपके साथ डिफ़ॉल्ट कर दिया तो। तो लास्ट में चलिए समराइज़ कर लेते हैं दोनों को, जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट हो गया, Forward कॉन्ट्रैक्ट हो गया, दोनों के पीछे डिफरेंस क्या होता है। तो डिफरेंस आपको साफ साफ यहाँ पे एक टेबल बना हुआ है जो आपको उसमें देखने को मिल रहा है। जो Forward कॉन्ट्रैक्ट होते हैं वो ट्रेड होते हैं ओवर द काउंटर OTC, कहने का मतलब जो आपस में ही सेटल कर सकते हैं उसको। और जो Futures हो गए वो एक्सचेंज में ट्रेड होते हैं, जो बेस्ट चीज़ होती है Futures की। उसके बाद contracts can be customise forward contract में, जैसे मैंने बताया कि आप उसमें चाहे दस का कीजिए, बीस का कीजिए शेयर के मामले में, या चालीस का कीजिए, आपकी मर्ज़ी है। Futures कॉन्ट्रैक्ट में स्टैंडर्डाइज होते हैं, एक लिमिट होती है, लॉट होते हैं, उसमें ही आपको ट्रेड करना पड़ता है। इसमें हाई काउंटर पार्टी रिस्क हो गया क्योंकि इसमें डिफ़ॉल्ट कर सकते हैं, वो जो लोगों के मूड के ऊपर होता है। इसमें इसमें कोई रिस्क नहीं होता इसकी, क्योंकि इसके तो डेली सेटलमेंट होते हैं एम टू एम, जो हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे तो उसका वेट कीजिएगा आप। ये इसमें कोई रेगुलेटर ही नहीं है, जो सबसे बेकार चीज़ है इसकी। ये सेबी से रेगुलेट करता है, जो काफ़ी अच्छी चीज़ होती है, काफ़ी इसको सेफ बनाती है। इसमें कॉन्ट्रैक्ट आर नॉन ट्रांसफरेबल, इसको ट्रांसफ़र नहीं कर सकते तीन महीने तक। अगर मैंने किसी एक बंदे के साथ किया तो उसी के साथ मेरे को रहना पड़ेगा। इसमें ऐसा कुछ नहीं होता, जब चाहे आप ट्रांसफ़र कीजिए और आप अपनी पोजीशन काट के निकल जाइए। टाइम बाउंड, इसमें एक ही टाइम बाउंड, एक ही टाइम फ्रेम होता है इसमें, तीन महीने का आता मतलब तीन महीने का। इसमें मल्टीपल होते हैं, एक महीने, दो महीने, तीन महीने, अपना रोल ओवर कर करके बढ़ाते जाइए। इसमें अलग अलग टाइम फ्रेम का बड़ा फ़ायदा मिलता है इसमें। और इसमें सेटलमेंट इज़ फ्लेक्सिबल, फिजिकल और कैश, मतलब इसमें तो आप सेटलमेंट आप अपने हिसाब से कर सकते हो, क्योंकि अगर जो अगला बंदा है उसको आपने फ़ोन करके बोल दिया कि मेरे को डिलीवरी चाहिए या कैश सेटलमेंट जो ऊपर ऊपर का प्रॉफिट हो रहा है बस वही दे दीजिए, उसमें काम चल जाएगा इसमें। तो ये तो अपनी मर्ज़ी होती है, बहुत कस्टमाइज़ होता है ये। इसका Forward कॉन्ट्रैक्ट का जो एक बेनिफिट होता है, कस्टमाइजेशन बहुत ज़्यादा होती है।
इसमें ज़्यादातर कैश सेटलमेंट ही आपको देखने को मिलती है, क्योंकि आदमी जो खरीदता है वो प्रॉफिट अपना देख के निकल जाता है, वो लास्ट तक वेट करके क्या ही करेगा जब उसको प्रॉफिट मिल रहा है तो। तो ज़्यादातर इसमें कैश सेटलमेंट ही होती है। तो ये दोनों दोनों के बीच में डिफरेंस हो गए। जो अगली वीडियो आएगी उसमें Futures कैसे खरीदते हैं, कैसे बेचते हैं, एम टू एम क्या होता है और इसके सेटलमेंट कैसे होती है, वो सारे बात करने वाले हैं। तो नेक्स्ट वीडियो का बिल्कुल वेट कीजिएगा। तो चलिए ठीक है, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो का आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।